क्लास आप अच्छी तरह से इसको याद करने में जैसे पढ़ाई होते जा रही है आप याद करते जाएंगे ये आपको अब्जेक्टिब स्कॉश्चन में मदद करेगा साथ ही साथ लगुतर ये शबाले में भी आपको ये पूछा जाता है ये है आपका संक्रामक्रूप और ये वाइरस जनित संक्रामक्रूप है आप वाइरस जनित पर रहे थी पीछली क्लास में आपको हेपेटाइटिस के बारे में मतला ही थी दूसरा नमबर के वाइरस जनित में कोमन खोल्ड और आप इसको कोरोना वाइरस से मिलाएंगे इसको बुर्ते नहीं सामाने जुका और इसका पैथोजन जिससे ये रूप बंद होता है उस वाइरस का नाम है राइनो वाइरस ये वाइरस का एक विसेज समू है एक साखा समू है जिसके वारा यह रूप उत्पन होता है और ये प्रायप जो है उत्पन पोड़ी वाला रूप है इससे नाम और स्वसंपन संक्रमित होता है इस रूप में और इस रूप में कंठदा होते ना कंठ में जलन होता है हटी आबाज, खासी, सेवदर, खलका बुखार भी होता है अकाबट हसुस होती है ये सब कॉमन गॉर्ड का सामाने लच्छन है संक्रमित ऐसे होता है यदि योगी किसी पेन का इस्तेमाल करता है और स्वस्त बेटी उसको छूता है तो उसका संक्रमन उसमें हो जाता है पेन से, किताब से, तॉलिया से ये तो हमने कुछ पुदार रह लिखा है यहां तक कि कम्प्यूटर का भी अगर आप इस्तेमाल करते हैं बेटी संक्रमित है तो उसके इपोर्ट को छूड़े पर अगर कोई स्वस्त बेटी उसका इस्तेमाल करता है उसको छूता है तो भी ये लोग जो है हो जाता है यानि यह है वह बहुत अधीक संक्रमा को भूब है और हमने कहा नाप और स्वस्त पत को संक्रमित करता है याद रखना यह राइनो वाइरस जो है यह मेप्रा को संक्रमित नहीं करता यह नाप और स्वस्त पत को संक्रमित करता है क्योंकि इसके बाद का हालू वाइरस है वो है मिक्सो वाइरस यह आपका कुरोना से मिलता है मिलता जुद्धा वाइरस है इस रोग का नाम है इंफ्लूंजा यह आपका तीसरा नमबर है समाने भासा में इसको लोग कुंते ना फ्लू के नाम से इसको जानते हैं और इसका पैटोजेन है मिक्सो वाइरस पैटोजेन का नाम आप जरूर याद करेंगे मिक्सो वाइरस के तिभिन एस्ट्रेन होता है और ये तिभिन एस्ट्रेन से उत्पर होता है इसी लिए इसके लिए ना कोई खास पैटा तयार नहीं किया गया क्योंकि एक से सक्रमत होगा और ये खुद बखुद परिवर्थित हो करके न दूसरे एस्ट्रेन में परिवर्थित ही हो जाता है तो एक टिका से अगर टिका करन कराया गया तो दूसरे में बदल गया तो उसके लिए कारगार सावे तक नहीं होगा ये वायु गवरा रोगी के छी के साथ फैलता है और इंप्रुंजा A और C इसके वाइरस जो है वो फेप्रा में तेजी से पृधी करता है और अपने संख्या में बढ़ाता है यानि पुनाली करता है संक्रमन होने के बाद रोगी जो है तेन से चार दिन तक परिशान रहता है अगर आप इसी दबाकार इस्तेमाल भी करते हैं वो भी वो फूर्ण रुपे आपको ठीक नहीं करेगा बल्कि आपको थोड़ी सी राहत में देखी और इसका लक्षण क्या है बुखार, नाक से, पानी बहना दर्द, सडीर में दर्द, कमजोरी, इत्यादी इसका मुख्य रक्षण नियंकर के लिए क्या करना है रोगी को आराम करने की नमश्रक्ता है और स्प्रेंट से बनी स्प्रेंट दबा है उसको लेने से, उसका सेवत करने से न रोगी को आराम मिलेगा, राहत मिलेगा बिल्गुल ठेक नहीं होगा फिर ठेक आपकी परिशाने कम हो जाएगी वो दो तेर दिन के बाद ही आपको खीट होगा कम से कम तेर से चार दिन आपको जड़ेगा खीट होगा यह है इंप्रूंजा इसी होना देगार्थ की भाचा में बूता न यह बाइरल होगा रोगा प्रिवेंशन तो प्रिवेंशन में आपको हमने कहा कि यह इसका स्ट्रेंग को बदल जाता है शड़ीर में इसलिए तीका भी कारकार साबित नहीं होगा बलके ठंधे और गरम है ना उससे बचाओ करना हो लोग करमी से जाते हैं और तुरंध पानी पिलेते हैं तो यह सारा लक्षा जो है इंफ्लूंजा लोग है इससे उत्बन पूता है इंफ्लूंजा से बचने के लिए आपको सरद्गरम से बचना है साथ की साथ बच्चों को भी ठंड से बचा करके रखना है यही है इसका गुरूप था और स्वक्षता भी इसका गुरूप था